हे एवरीवन, तो कैसे हैं आप सब? सो, आज जो हम केस डिस्कस करने जा रहे हैं उसका नाम है Aadhaar Case. देखिए, ये जजमेंट इतनी इंपॉर्टेंट जजमेंट रही है कि इसके बाद ही Right to Privacy को as a fundamental right ensure किया जाने लगा। सो, हर एक चीज़ के बारे में डिटेल में समझेंगे, वीडियो पूरा देखिएगा। सबसे पहले इस केस का नाम जान लेते हैं, Justice K S Puttaswamy R E T D, इसका मतलब मैं आपको आगे बताऊंगा, वर्सेस Union Of India 2018 की बहुत ही ज़्यादा लैंडमार्क और इंपॉर्टेंट जजमेंट है। सो, आगे बढ़ते हैं। अगर आप मेरा चैनल फॉलो कर रहे हैं तो आप ये बता सकते हैं, इस वीडियो से जस्ट पहले मैंने एक वीडियो डाली थी जिसमें मैंने Kharak Singh versus state of Uttar Pradesh का केस डिस्कस किया था। उस केस में Supreme Court ने यह कहा था कि Right to Privacy जैसा कोई भी कॉन्सेप्ट हमारा इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन कैरी नहीं करता। लेकिन आज का ये जो केस है, जो कि है KS Puttaswamy Case, इसमें और Supreme Court ने अपनी उसी चीज को ओवर रूल कर दिया है। सो अगर आप खड़क सिंह केस पे एक इजी एक्सप्लेनेशन चाहते हैं तो आप मेरा ये वीडियो देख सकते हैं। इस वीडियो का लिंक आपको इस टाइम आई बटन में मिल जाएगा। सो सीधा फैक्ट्स पे बढ़ने से पहले यहाँ हम अपने कुछ बेसिक्स क्लियर कर लेते हैं। आप देख सकते हैं आधार, इसके बारे में तो आप सब जानते ही होंगे। आधार स्कीम बेसिकली ये कहती है कि डिफरेंट इंडिविजुअल्स के फिंगरप्रिंट, रेटिना स्कैन्स और फेशियल स्कैन्स आधार स्कीम के अंदर लिए जाते हैं और उन इंडिविजुअल्स को दिया जाता है एक 12 डिजिट का यूनिक नंबर। बेसिकली ये जो 12 डिजिट का यूनिक नंबर है ये एक इंडिविजुअल की आइडेंटिटी को यहाँ इंश्योर करता है। सो, आगे चल के गवर्नमेंट करती क्या है कि डिफरेंट पब्लिक वेलफेयर स्कीम्स में ये 12 डिजिट का जो इंडिविजुअल का नंबर है इसे लिंक कर देती है। वो पब्लिक स्कीम्स कोई सी भी हो सकती हैं, जैसे डिफरेंट पेंशन स्कीम्स हो गई, पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम हो गया, मिड डे मील प्रोग्राम्स हो गए, मनरेगा हो गया, डिसेबिलिटी पेंशन स्कीम्स हो गई। सो गवर्नमेंट इन सभी पब्लिक वेलफेयर स्कीम्स से डिफरेंट इंडिविजुअल्स के जो एनरोलमेंट है इसकी स्कीम्स में उनके आधार लिंक कर देती है। सो, इस केस के रिगार्डिंग कुछ फैक्ट्स क्लियर कर लेते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ एग्जिस्टेंस में आते हैं justice K S Puttaswamy. Basically K S Puttaswamy इस केस में पिटिशनर होने के साथ साथ वो एक रिटायर्ड कर्नाटका हाई कोर्ट के जज भी रह चुके हैं। सो KS Puttaswamy कुछ statements अपनी यहाँ पे देते हैं। KS Puttaswamy ये कहते हैं कि जो गवर्नमेंट है वो लोगों के 12 डिजिट के जो यूनिक नंबर है जो कि आधार स्कीम के अंडर जनरेट हुए हैं उनको डिफरेंट पब्लिक वेलफेयर स्कीम्स के साथ लिंक कर रही है। तो ये चीज़ वॉयलेट करती है इंडिविजुअल्स की Right to Privacy को। कहने का मतलब ये है जो 12 डिजिट के यूनिक नंबर है, जैसा कि मैंने आपको बताया था कि वो एक पर्सन की आइडेंटिटी को इंश्योर करते हैं, जिसमें एक पर्सन के biometrics, retina scans, facial scans लिए जाते हैं। उसके अकॉर्डिंग उनकी आइडेंटिटी को जब यहाँ लिंक किया जा रहा है डिफरेंट पब्लिक वेलफेयर स्कीम्स के साथ, तो KS Puttaswamy का ये कहना है कि ये गवर्नमेंट की प्रैक्टिस वायलेट करती है एक इंडिविजुअल के Right to Privacy को। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। सो इस केस में कुछ क्वेश्चन अराइज होते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन कि जो आधार एक्ट है जिसके अंडर आधार स्कीम यहाँ ऑपरेटेड है वो वैलिड है या नहीं। सो, इस वैलिडिटी के कंटेक्स्ट के रिगार्डिंग KS Puttaswamy ये कहते हैं कि जो भी फिंगरप्रिंट्स, रेटिना स्कैन्स और फेशियल स्कैन्स लिए जा रहे हैं लोगों के, उसको एक ऐसे सर्वर पे सेव किया जा रहा है जो कि खुद ही सिक्योर नहीं है और इस सर्वर को कोई भी प्राइवेट इंडिविजुअल, कोई भी प्राइवेट एंटिटी आसानी से एक्सेस कर सकता है। सिंपल वर्ड्स में अगर मैं कहना चाहूँ तो लोगों की आइडेंटिटीज ऐसे सर्वर पे यहाँ अपलोड की जा रही है, यहाँ स्टोर की जा रही है, जिसे हैक करना ज़्यादा मुश्किल नहीं है। और तो और इस सर्वर को लेके गवर्नमेंट ने कोई भी यहाँ सेफ्टी मेजर्स पब्लिक के सामने नहीं रखे हैं। दूसरी स्टेटमेंट जो KS Puttaswamy यहाँ पे रखते हैं कि जो गवर्नमेंट है, जो सेंट्रल गवर्नमेंट है, उन्होंने आधार स्कीम तो यहाँ पे स्टार्ट कर दी, लेकिन वो लोगों की आइडेंटिटी किस किस यूजेस के लिए, किस किस चीजों के लिए इस्तेमाल करेंगे, ये गवर्नमेंट ने यहाँ पे बताया नहीं, ये गवर्नमेंट ने यहाँ पे स्पेसिफाई ही नहीं किया, जो कि पब्लिक के लिए एक बहुत बड़ा कंसर्न बन जाता है। सो KS Puttaswamy यहाँ पे ये भी कहते हैं कि जो डिफरेंट पब्लिक वेलफेयर स्कीम्स है जिसके अंदर एक इंडिविजुअल को एनरोल्ड किया जा रहा है, जिसके अकॉर्डिंग यहाँ पे 12 डिजिट का जो आधार नंबर है डिफरेंट इंडिविजुअल्स का, वो लिंक किया जा रहा है वेलफेयर स्कीम्स के साथ। देखिए KS Puttaswamy यहाँ पे ये कहना चाह रहे हैं कि वेलफेयर स्कीम तो सिटीजन्स का फंडामेंटल राइट है, वो तो उन्हें ऐसे ही मिल जाना चाहिए, लेकिन गवर्नमेंट यहाँ पे लिंक क्यों कर रही है आइडेंटिटी इंडिविजुअल्स की विद द वेलफेयर स्कीम, ये चीज यहाँ गलत है और ये चीज कहीं ना कहीं वायलेट करती है Right to Privacy को। सिंपल वर्ड्स में KS Puttaswamy यहाँ ये कहना चाह रहे हैं कि वेलफेयर स्कीम सिटीजन्स को ऐसे ही मिल जानी चाहिए, उसमें आपको किसी की आइडेंटिटी को लिंक करने की यहाँ क्या जरूरत पड़ गई। So finally honourable Supreme Court 26 September 2018 को आधार एक्ट को, जो कि रिस्पॉन्सिबल है और जो कि गवर्न करता है आधार स्कीम को, उसको कॉन्स्टिट्यूशनली वैलिड डिक्लेयर कर देते हैं। लेकिन चीजें यहीं पे खत्म नहीं होती। भले ही ऑनरेबल Supreme Court ने आधार एक्ट को यहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशनली वैलिड डिक्लेयर कर दिया हो, लेकिन आधार एक्ट के अंदर बहुत सारे ऐसे सेक्शन हैं जिन्हें एक तरह से सवालों के घेरे में लाया गया और उन्हें अनकॉन्स्टिट्यूशनल डीम्ड किया गया। बेसिकली यहाँ section 57, section 33, clause 1, clause 2, section 47, section 2D को अनकॉन्स्टिट्यूशनली डीम्ड किया गया और ये चीज कही गई कि इन्हें दोबारा से रिफ्रेम किया जाएगा, दोबारा से मॉडिफाई किया जाएगा, जिससे ये अपने लीगल पर्पस को यहाँ पे मीट कर पाए। सो ऑनरेबल Supreme Court यहाँ पे एक और इंपॉर्टेंट चीज मेंशन करते हैं। Supreme Court ये कहते हैं कि Supreme Court की जो भी जजमेंट रही है एमपी शर्मा के केस में और खड़क सिंह के केस में, वो जजमेंट ठीक नहीं है, क्योंकि वो जजमेंट Right to Privacy जैसे कॉन्सेप्ट को रिकॉग्नाइज ही नहीं करती। लेकिन Supreme Court ने KS Puttaswamy versus Union of India के केस में ये कहा कि Right to Privacy को रिकॉग्नाइज किया जाना चाहिए एज अ फंडामेंटल राइट, क्योंकि Right to Privacy के बारे में इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के बहुत सारे आर्टिकल्स भी यहाँ पे बात करते हैं, जैसे कि Article 14 हो गया जो कि बात करता है राइट टू इक्वालिटी के बारे में, Article 19 हो गया जो राइट टू फ्रीडम के बारे में बात करता है, Article 20 जो कि एक तरह से प्रोटेक्शन देता है for the conviction of offences, Article 21 जो कि बात करता है right to life and personal liberty के बारे में, एंड Article 25 जो कि बात करता है राइट टू रिलीजन के बारे में।
तो ऑनरेबल Supreme Court ये कहना चाहते हैं कि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में ऐसे बहुत सारे आर्टिकल प्रेजेंट हैं जो कि Right to Privacy की बात करते हैं, इसीलिए यहाँ पे Right to Privacy को एज अ फंडामेंटल राइट रिकॉग्नाइज किया जाएगा। और जो भी जजमेंट रही है Supreme Court की एमपी शर्मा केस में और Kharak Singh versus state of Uttar Pradesh के केस में, Supreme Court उन जजमेंट को ओवर रूल करते हैं KS Puttaswamy Case में, जिसमें Supreme Court ने Right to Privacy को रिकॉग्नाइज किया। सो आप देख सकते हैं फाइनली ऑनरेबल Supreme Court अपना वर्डिक्ट देते हैं इस केस में। ऑनरेबल Supreme Court ये कहते हैं कि Right to Privacy को इंश्योर किया जाएगा एज अ फंडामेंटल राइट। और जब Right to Privacy को as a fundamental right ensure किया जाने लगा तो इसी कंटेक्स्ट की गाइडलाइंस को ध्यान में रखते हुए यहाँ सेक्शन 377 को भी पार्टली एब्रोगेट कर दिया गया आगे जाके, जिसके रिगार्डिंग एक बहुत ही फेमस केस एग्जिस्टेंस में आता है जो कि है Navtej Singh Johar versus Union of India. देखिए, अगर आप Navtej Singh Johar versus Union of India के ऊपर डिटेल्ड और इजी एक्सप्लेनेशन चाहते हैं तो आप मेरा ये वीडियो देख सकते हैं। मैंने इसमें नवतेज सिंह जौहर केस को बहुत ही डिटेल में और काफ़ी इजी लैंग्वेज में यहाँ पे आपके सामने पोर्ट्रे किया है। तो इस वीडियो का लिंक आपको आई बटन में मिल जाएगा। सो काफ़ी इंपॉर्टेंट एंड Landmark Judgement थी जो आज हमने डिस्कस की है। सो मुझे उम्मीद है आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। जिस इन्फॉर्मेशन को आप यहाँ गैदर करने आए होंगे वो आपको मिली होगी। Have a great day.